दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं इंडिया की नंबर वन सेलिंग एसयूवी के बारे में, जो है टाटा नेक्सॉन, और दूसरी है उसको टक्कर देने वाली मारुति की ब्रेजा। और आज हम इन दोनों के बेस मॉडल को कंपेयर कर रहे हैं कि इन दोनों में से कौन सी कार जो है ज़्यादा फीचर ऑफर करती है। तो शुरुआत करते हैं दोनों की dimension से। तो ब्रेजा की जो लेंथ है वह उनतालीस सौ पचानवे एम एम, विड्थ है सत्रह सौ नब्बे एम एम और हाइट है सोलह सौ पचासी एम एम। जो उसका व्हील बेस है वो है ढाई हज़ार एम एम का। वहीं दूसरी तरफ बात करें नेक्सॉन की, तो नेक्सॉन की जो लेंथ है वो है उनतालीस सौ तिरानवे एम एम, विड्थ है अठारह सौ ग्यारह एम एम और हाइट है सोलह सौ छः एम एम। जो उसका व्हील बेस है वो है चौबीस सौ अट्ठानवे एम एम का। ओवरऑल साइज़ की बात की जाए तो दोनों कार आपको सेम टू सेम ही लगेंगी, देखने में कोई ज़्यादा डिफरेंस महसूस नहीं होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं इंजन की कि दोनों कार कौन कौन से जो है इंजन ऑफर करती हैं अपने बेस मॉडल में। पहले बात करते हैं ब्रेजा की। तो ब्रेजा में वही मारुति का एक कॉमन इंजन आता है जो कि एक सौ तीन पी एस और एक सौ सैंतीस एन एम का टॉर्क निकालता है। इसके माइलेज की बात करें तो इसका माइलेज करीबन अठारह से बीस के बीच में आपको मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ बात करें नेक्सॉन की, तो नेक्सॉन में एक सौ बीस पी एस और एक सौ सत्तर एन एम वाला टॉर्क का इंजन मिलता है जो कि टर्बो पेट्रोल इंजन है, जो कि अगर इसके माइलेज की बात करें तो माइलेज का सोलह से अठारह के बीच में मिल जाता है। वहीं दोनों के इंजन को कंपेयर करें तो ब्रेजा में आपको डीजल इंजन नहीं मिलता, वहीं नेक्सॉन में आपको एक डीजल इंजन मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, लेकिन उसके लिए आपको थोड़े से एक्स्ट्रा पैसे खर्च करने पड़ेंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं exterior की कि exterior में दोनों कार क्या क्या चीज़ें ऑफर करती हैं। पहले बात करते हैं ब्रेजा की। तो ब्रेजा में आपको हेलोजन हेडलैम्प्स मिल जाएंगी, स्टील व्हील मिल जाएंगे व्हील कवर के साथ, स्किड प्लेट्स, क्रोम ग्रिल मिल जाएगी फ्रंट में, shark fin antenna, electrically adjustable ORVM मिल जाएंगे, बॉडी क्लैडिंग मिल जाएगी, रियर लैंप्स मिल जाएंगी वो भी एलईडी के साथ। वहीं दूसरी तरफ बात करें नेक्सॉन की, तो नेक्सॉन में आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाएंगे विद डीआरएल, स्टील व्हील मिल जाएंगे व्हील कवर के साथ, बट इसमें हाफ व्हील कवर आते हैं और वहीं ब्रेजा में फुल व्हील कवर आते हैं। नेक्सॉन में आपको स्किड प्लेट्स मिल जाएंगी, इसमें आपको फ्रंट में ब्लैक ग्रिल मिलती है और इसमें आपको इंडिकेटर मिल जाएंगे ORVM पर। तो ये सारी चीज़ें जो हैं दोनों कार जो है ऑफर करती हैं। वहीं बात करें interior की कि interior में दोनों कार क्या क्या चीज़ें ऑफर करती हैं, तो पहले बात करते हैं सेम फीचर्स की कि दोनों कार जो है क्या क्या चीज़ें सेम ऑफर करती हैं। तो दोनों ही कार आपको फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग देती हैं, manual AC with cabin lamps, twelve volt power socket with USB fast charging ports, tilt steering, rear AC vents, armrest. तो ये सारी चीज़ें जो है दोनों कार ऑफर करती है। अब बात करते हैं अलग फीचर्स की कि दोनों कार जो है अलग क्या देती हैं। पहले बात करते हैं ब्रेजा की। तो ब्रेजा में आपको एनालॉग क्लस्टर मिल जाएगा डिजिटल स्क्रीन के साथ, इसमें front and rear power window मिल जाएंगी, driver side four window control मिल जाएंगे ऑटो अप एंड डाउन के साथ। ब्रेजा में आपको सिंगल टोन interior भी मिलता है। अब बात करते हैं नेक्सॉन की कि नेक्सॉन जो है क्या चीज़ें ऑफर करती है। तो नेक्सॉन में आपको ट्राई एरो थीम interior मिल जाएगा, डिजिटल क्लस्टर मिल जाएगा, इसमें आपको सिर्फ फ्रंट पावर विंडो मिलती है और इसमें आपको अम्ब्रेला होल्डर और बोतल होल्डर जो है मिल जाएंगे।
अब बात करते हैं safety की कि safety में दोनों कार क्या क्या चीज़ें ऑफर करती हैं। पहले बात करते हैं उन चीज़ों की जो कि दोनों कार में सेम टू सेम मिलती हैं। तो दोनों ही कार में आपको दो एयरबैग मिल जाएंगे, ABS, EBD, ESP, child seats, hill hold, hill descent control, parking sensor. तो ये सारी चीज़ें जो हैं दोनों कार में सेम टू सेम मिलती है। अब बात करते हैं डिफरेंट फीचर्स की कि इसके अलावा डिफरेंट वो क्या ऑफर करती हैं। तो पहले बात करते हैं ब्रेजा की। तो ब्रेजा में आपको एंटी थेफ्ट सिस्टम मिल जाएगा, keyless entry, impact sensing door unlock, high speed alert system, engine immobiliser, adjustable IRVM, तो ये सारी चीज़ें जो है ब्रेजा ऑफर करती है। वहीं बात करें नेक्सॉन की, तो नेक्सॉन में आपको ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाएगा, roll over mitigation, hydraulic brake assist, electric brake prefill, brake disc wiping, multi driving modes, puncture repair kit, तो ये सारी चीज़ें जो है नेक्सॉन में आपको मिलती हैं। वैसे अगर रियल लाइफ safety की बात करें तो नेक्सॉन जो है 5 स्टार रेटिंग के साथ आती है। वहीं ब्रेजा को आप उसे उसके ट्रैक रिकॉर्ड के हिसाब से 4 स्टार रेटिंग कार कह सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं प्राइस की कि दोनों कार के प्राइस में कितना डिफरेंस है। पहले बात करते हैं नेक्सॉन की। तो नेक्सॉन के जो बेस मॉडल का प्राइस है वो है 7,60,000 रुपये। वहीं ब्रेजा का जो बेस मॉडल है वो करीबन 8 लाख के आसपास का आता है। चलिए अब बात करते हैं फाइनल डिसीजन की। तो दोनों कार के प्राइस में 40,000 का डिफरेंस है, लेकिन interior में और exterior में जो है ब्रेजा जो है काफ़ी सारे फीचर्स ऑफर कर रहा है। और safety की बात करें तो safety में दोनों ही कार जो है बराबर फीचर्स देते हैं, लेकिन दोनों कार में अगर कंपेयर किया जाए तो नेक्सॉन थोड़ी ज़्यादा सेफ है ब्रेजा से। तो आपको डिसाइड करना है कि आपको ज़्यादा सेफ वाली कार चाहिए या ज़्यादा फीचर वाली। माइलेज के मामले में ब्रेजा जो है थोड़ी सी आगे है, लेकिन पावर के मामले में नेक्सॉन आगे है। तो अब आपको डिसाइड करना है कि आपको कौन सी कार ज़्यादा पसंद आती है, और जो भी कार पसंद आती है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि उसका क्या फीचर जो है आपको सबसे ज़्यादा पसंद आता है। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही, फिर मिलते हैं आपके साथ एक नई वीडियो के साथ। जाते वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।